Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Friend, सर्दियों में अगर आपका स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई सा रहता है, स्किन खुरदुरी सी हो गई है, स्किन से पपड़ी सा निकलता है या तो फेस पे बहुत ज़्यादा काले दाग धब्बे दिख रहे हैं और इसको आप घर पे नेचुरल तरीके से ठीक करना चाहते तो आज आप लोग को एक ऐसी होम रेमेडी के बारे में बता रही हूँ जिसका यूज करके आप घर पे स्किन प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं। जी हाँ, इस रेमेडी को तैयार करने के लिए जो सबसे मेन इंग्रेडिएंट है वो है पोटैटो। तो हम यहाँ पे एक आलू लेकर उसका छिलका हटा लिए हैं और उसे अच्छे से धुल लीजिएगा, ठीक है। और धुलने के बाद आप कद्दूकस कर लीजिएगा या तो आप उसका पेस्ट भी बना सकते हैं, जैसे आप लोग को आसान लगे, क्योंकि हमें यहाँ पे आलू का रस ही चाहिए। आलू के रस में ब्लीचिंग प्रॉपर्टीज पाया जाता है जो चेहरे के काले दाग धब्बे को लाइट करता है और इसमें जो स्टार्च होता है वो स्किन को टाइट करने का काम करता है, कलर को फेयर करता है। तो आज हम आलू का यूज करके एक ऐसी होम रेमेडी तैयार करने वाले हैं जो लूज स्किन को टाइट भी करेगा, फेस के काले दाग धब्बे को हटाएगा और कलर को फेयर भी करेगा। हम यहाँ पे आलू का रस निकाल लिए हैं, आप लोग देख सकते हैं दो तीन चम्मच काफ़ी होगा। तो या तो आप इसका पेस्ट बनाकर निकाल सकते हैं या तो कद्दूकस करके, जैसे आप लोग को आसान लगे। इस टाइम ठंड काफ़ी ज़्यादा है और थोड़ा सा हम आलस कर दिए हैं अपने स्किन को लेकर के, जिसके वजह से स्किन काला तो दिख ही रहा है और साथ में फेस पे छोटे-छोटे ब्राउन स्पॉट भी दिखना स्टार्ट हो गया है। तो जो ये आलू का रस है ये सारे स्किन प्रॉब्लम को ख़त्म करेगा। इस रेमेडी को ऑल स्किन टाइप वाले अपने फेस पे लगा सकते हैं, बस बनाने का तरीका थोड़ा सा आपको चेंज करना पड़ेगा। बस वीडियो को ध्यान से देख लीजिएगा, आप सभी के बड़े काम आने वाला है। अब दूसरी चीज़ हम यहाँ पे ले रहे हैं टमाटर। टमाटर में भरपूर मात्रा में विटामिन सी होता है, तो इसे हमें खाना भी चाहिए, साथ में फेस पे लगाना भी चाहिए। टमाटर स्किन के कलर को फेयर करने में मदद करता है और साथ में फेस के जो काले दाग धब्बे होते हैं, झाइयाँ होता है, तो उसे भी ये ख़त्म करता है, लाइट करता है। अब इसमें जो हम ऐड कर रहे हैं फ्रेंड, एक चम्मच भर के शहद। शहद इसमें डालिएगा ज़रूर, क्योंकि इस टाइम winter है। शहद डालेंगे तो स्किन आपका ड्राई नहीं होगा और साथ में स्किन टाइट भी होगा। तो शहद का यूज आप इसमें ज़रूर करिएगा। जो नींबू का रस हम इसमें डाले हैं, देखिए ये ऑप्शनल है। नींबू का रस अगर आपकी स्किन को सूट करता हो तो डालिएगा, अदरवाइज आप इसे स्किप भी कर सकती हैं। लेकिन मैं अपने फेस पे लगाती हूँ। अगर आपका स्किन बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है तो इस केस में आप नींबू का रस को स्किप कर दीजिएगा। लेकिन अगर आपका स्किन बिल्कुल नॉर्मल है तो इसमें आप दो से तीन बूंद नींबू का रस भी डाल सकते हैं। अब इसमें हम ऐड किए हैं फ्रेंड एक चम्मच बेसन। सिंपल जो बेसन होता है चने की दाल का, वही आपको लेना है। आप इसके जगह पे चावल का आटा भी ले सकते हैं या तो मसूर दाल का पाउडर भी आप इसमें ले सकते हैं। देखिए मसूर दाल जो होता है वो स्किन को ब्राइट करने का काम करता है और फेस के काले दाग धब्बे को लाइट करता है। तो हम यहाँ पे एक चम्मच बेसन लिए थे, लेकिन थोड़ा सा ये पतला लग रहा है, इसमें हम और बेसन डालेंगे क्योंकि इसे ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं करना है, ज़्यादा पतला भी नहीं करना है। ज़्यादा पतला रहेगा तो लगाते समय फेस पे से गिरेगा, तो ज़्यादा गाढ़ा भी मत कर दीजिएगा। तो हम यहाँ पे आधा चम्मच और बेसन ले रहे हैं।
बेसन बहुत पुराने ज़माने से यूज होता आ रहा है। दादी और नानी अपने फेस पे लोग लगाती थी, क्लींजर की तरह यूज करती थी, फेस पैक बना करके उसका यूज करती थी, जिसके वजह से उन लोगों का स्किन अभी तक ग्लो करता है। इतनी उम्र होने के बाद भी फेस पे वो नूर, वो ग्लो दिखता है। तो बेसन तो बहुत अच्छा रिजल्ट देता है, बस इसे लगाने का सही तरीका आपको पता होना चाहिए। अब इसमें हम ऐड कर रहे हैं थोड़ा सा हल्दी पाउडर। मैं यहाँ पे वाइट टर्मरिक ले रही हूँ। आप लोग का एक बहुत कमेंट आता है कि वाइट टर्मरिक क्या होता है, तो देखिए वो जंगली हल्दी होता है और स्किन के लिए स्पेशली होता है, उसमें कोई भी कलर नहीं होता है। तो उसकी क्वांटिटी अगर ज़्यादा भी हो जाता है तो स्किन को पीला नहीं करता है। लेकिन जो खाने वाला हल्दी होता है, जिसका कि हम किचन में यूज करते हैं, तो उसमें होता है कलर, उसे लगाने के बाद फेस हल्का सा पीला हो सकता है। और किचन का हल्दी हमें यूज भी नहीं करना चाहिए, फ़ायदे के बदले वो नुकसान कर देता है। तो ऐसे में किचन का हल्दी बिल्कुल भी मत यूज करिएगा। एक बार लेके रख लेंगे वाइट टर्मरिक तो बहुत दिन तक चलेगा, कोई ज़्यादा महंगा नहीं मिलता है, आपको आराम से मार्केट में मिल जाएगा। अब इसमें हम जो ऐड कर रहे हैं फ्रेंड, आप इसमें बादाम का तेल भी ले सकते हैं या तो इस तरीके से कोकोनट ऑयल भी डाल सकते हैं। इस टाइम ठंड है और ठंड में जम जाता है नारियल का तेल, तो आपकी मर्जी, या तो आप बादाम का तेल भी इसमें डाल सकते हैं या तो आप इसमें थोड़ा सा कोकोनट ऑयल या तो फ्रेश दूध की मलाई भी ले सकते हैं। वो भी स्किन को ड्राई नहीं होने देगा क्योंकि उसमें नेचुरल घी होता है। अब इन सभी को हम स्पून से अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्स आपको अच्छे से करना है ताकि जो भी आप इसमें डाले हैं वो सारा आपस में मिक्स हो और इसका रिजल्ट आपको कई गुना अच्छा देखने को मिले। आप लोग इसका कलर देख सकते हैं, ये स्किन को ब्लीच करेगा, कलर को फेयर करेगा। इसे लगाने के बाद आपको मार्केट वाला ब्लीच करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब इसे किस तरीके से लगाना है वो भी चलिए देख लेते हैं। तो सबसे पहले अपने फेस को अच्छे से क्लीन कर लीजिएगा। क्लीन करने के बाद इसे आपको पूरे फेस पे लगा लेना है, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं पूरे फेस पे लगा लीजिएगा। लगाकर दो तीन मिनट के लिए मसाज करिएगा। अगर आपको ऐसा लगता है कि स्किन बहुत ज़्यादा खुरदुरी सी हो गई है, फेस पे बहुत ज़्यादा डेड सेल्स हो गया है, स्किन बहुत ज़्यादा मुरझाया मुरझाया लग रहा है, तो मसाज आप ज़रूर करिएगा। लेकिन अभी आप दो दिन पहले मसाज की हैं तो इस केस में आप फेस को ठंडे पानी से धुल करके इस पैक को पूरे फेस पे लगा लीजिएगा, लगाकर छोड़ दीजिएगा। आई होप आप लोग को यहाँ तक क्लियर हो गया होगा कि बनाना कैसे है, लगाना कैसे है। अब ये भी जान लेते हैं कि वीक में कितनी बार लगाना है। तो देखिए वीक में सिर्फ आपको एक बार लगाना है, ज़्यादा टाइम नहीं देना है। वीक में एक बार लगाइए, महीने में चार बार लगाइए, आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। इतना अच्छा इसका रिजल्ट होता है कि आप खुशी से झूम उठेंगे, क्योंकि हम इसमें आलू का रस भी डाले हैं, टमाटर का रस है, नींबू है, प्लस बेसन है, हल्दी है, नारियल का तेल है जो स्किन को ड्राई नहीं होने देगा। जो भी सामग्री हम लिए थे सारा हमारे किचन में मिल जाएगा, बाहर से आपको कुछ भी लाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और इतनी सिंपल रेमेडी ये आपके फेस पे मैजिक कर सकता है। जी हाँ, मैजिक की तरह रिजल्ट देगा, बस सही तरीके से बना करके लगा लीजिएगा।
ऑल स्किन टाइप वाले इसे लगा सकते हैं। देखिए, अगर आपका स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई रहता है तो इस केस में आप कोकोनट ऑयल की क्वांटिटी थोड़ा सा ज़्यादा कर लीजिएगा, ठीक है। बाकी नींबू का रस आप स्किप कर देंगे अगर आपकी स्किन को नहीं सूट करता है तो। तो पूरी जानकारी मैं आप लोग को दे दी हूँ। आई होप आप लोग को ये वीडियो पसंद आई होगी, अच्छी लगी होगी मेरी जानकारी। इसे लगा लेना है, लगाकर छोड़ देना है। अगर आप किचन का हल्दी ले रहे हैं तो स्किन हल्का सा पीला हो सकता है, लेकिन वाइट टर्मरिक लेंगे तो बिल्कुल भी पीला नहीं होगा। तो अभी मैं आप लोग से मिलती हूँ थोड़े देर के बाद और वीडियो में लाइव रिजल्ट आप लोग को दिखाऊंगी। तो फाइनली आप लोग रिजल्ट देख सकते हैं, मुझे कुछ भी बताने की ज़रूरत नहीं है। जो भी मैं अपने फेस पे लगाती हूँ आप लोग को बताती हूँ तो उसका रिजल्ट भी मैं आप लोग को दिखाती हूँ। तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा मेरे वीडियो को शेयर किया करिए। कोई भी कमी दिखता हो तो कमेंट करके बताइए, तो आप लोग देख सकते हैं। लेकिन काफ़ी हद तक ये स्किन को साफ़ किया है, फेयर किया है, जितना भी मैल था वो साफ़ हो गया है। तो आई होप आप लोग को ये वीडियो पसंद आई हो। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर नहीं हुए और आपको इस टाइप का वीडियो देखना पसंद है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पर देखना चाहते हैं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा अपने फैमिली में, अपने दोस्तों में। इस चैनल पर आपको इसी तरह का वीडियो देखने को मिलेगा। तो अगर आप मुझे पहली बार देख रहे हैं, इस चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लेंगे तो न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगा। मैं आप लोग से मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में।